वजट पर प्रोविजन करके अलग से कोई योजना नहीं बना साथ तो आपको ये बिमारी का पता चलना चाहिए उसी का एक मेकानिजम है कि आप जातिगत जनगनना जो है वो आज जातिगत जनगनना को लेकर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी याजब ने राज़त कर्याले मे प्रेस कान्फरेंस किया जिसमें उन्होंने साफ तोर पर कहा कि जातिगत जनगनना होनी चाहिए साथी साथ उन्होंने नितिश कुमार ने जिस तरीके से परधान मंतरी को पत्र लिखा था और उनका अब तक जवाब नहीं मिला है उस पर उन्होंने कहा कि ये नितिश कुमा आफिजनार को समय नहीं दे रहे हैं तेजस्वी आदब ने कहा कि आज मैंने भी पत्र लिखा है हमने भी परदान मंत्री से समय की मांग किए अगर अगर पत्र का जवआब नहीं बिलता है तो हम लोग जंतर मंतर पर आंदोलन करेंगे अगर कुछ नहीं होता है तो बिहार सरक खुद के पैसों से करनाटक के तर्ज पर जातिगत जन्गन्ना करवाए क्या कुछ कहा है तेजस्वी आदब ने प्रेस कॉन्फरेंस में सुनिये कि आप देखी ना नहीं कि मुख बोलने से क्या फर्क्त बंटन समतिशे प्रस्ता भारति जंथा पाटी के सरवसमति से प करें हैं और अधिall प्रद्धान मंति जी से मिलकर के बता दें भाय। नो कम-कम जे-में मांग तो कर शbuildूस kitty brother अगर सुनवाई नहीं होती है अगर प्रधान मंत्री जी मना कर देते हैं तो उसके बाद तो कोई उपाय बचता नहीं कि उसके बाद तो यहीं उपाय बचेगा हम तो सबसे मांग करेंगे सबी दलों से कि जंतर मंतर पर चल करके बैड़ जाया जाए वहां अंदोलन हम लोग किया जए नहीं तो राज सरकार जो है करनाटका सरकार ने जिस प्रकार से मुख्मंत्री जी को जनकारी थी नहीं उन्होंने का कि हम आपी का सुनकर के करनाटका का हम मंगा हैं स्टडी कर रहे हैं इसमें भी मुख्मंत्री जी को जो भी डॉक्यमेंटेशन के लिए अगर जो भी करनाटका में जैसे उन्हों को ने कराया है जो भी इसके लिए जरूरत होगी वह भी हम उपलप्त कराने के लिए तयार लेकिन इसमें तो निर्में मुख्मंत्री जी को लेना है कि बिहार वि प्रधान स्वागा है अगर प्रधान मंत्री जी मिलने का समय तक नहीं देते हैं तो आप समझ जाए जो एंडिये के पार्ट्रन और आमको लगता है कि पूरे उत्तर बिहार में सबसे बड़े अगर कोई पार्ट्ण है इंडिये के तो वो नितीश कुमार जी है और नितीश सारा बिहार विधान सभा का डेलेगेशन को मिलने का समय नहीं दे रहे हैं तो आप समझ जाए कि नितिश कुमार जी की क्या पूछ है के इंद्रसकार आप आप देखी नाप प्रधान मंत्री जी का एक ट्विटर हंडेल आप देखें जो हर किसी से मिल रहे हैं ये चार तारीक से लगतार मुख्यमंति जी समय मांग रहे हैं लिखा भी गया है चिट्थी भी लिखा गया कौन-कौन लोग जाएंगे इसका भी नाम भेज दिया गया है फिर भी अगर समय नहीं मिल रहा है एक होता नहीं कि भाई फनला तारिक को भी नहीं ये वो भी तो नहीं बताया गय या कि एक महिने बाद मिलेंगे या घंज दिन बाद मिलेंगे या पंद्रा दिन बाद मिलेंगे वेसे समाज के लिए कई जिद्वार जो है नौकरिया भी बढ़ेंगी लोगों को नौकरी भी मिलेगी आर्थिक स्थिति भी उनका सुधार होगा गरीवी से भी उभार पाएंगे तो यह काफी इंप्वार्टेंट है केवल बिहार के लिए नहीं बलकि पूरे देश भर कि अभी कोई भी बिल बना दे कोई भी बिल पास करते हैं है रात सिरकार पर ठोग दे किसी को भी ओवी सी वागर्रा में आप ला सकते हैं केंद्र सिरकार ने जो नया पास किया है कि राज्यों पर छोड़ दिया कि किस जाती को जो है OBC में लाना है लेकिन इससे अगर आप ला रहे हैं अगर एक कमड़ा केवल चार लोगों के लिए बना है आप उसमें पंदरा लोगों को डाल रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि कमड़े को भी बढ़ाना पड़े तो हमारी मांग है कि इस संक्या जो 27% का है उसको भी बढ़ाने की जरूरत है साथ ही साथ जो बैक लॉग जो रहा है उस बैक लॉग को भी भढ़ने की जरूरत है जो हमारा अधिकार बनता है हक बनता है आखिर खाली है तो इसका नुकसान तो हो ही रहा है इस नुकसान का भ पर आने से नहीं होगा असल में ये काम सबसे मंदारी से अगर हम बताएं तो ये तभी सफल हो पाएगा जब जातिवत जंगन्ना हो पाएगा जब असली पिच्चर आपके सामने आएगा तभी जो है चीजे सफल हो सकती है वर्णा कितने भी कानून बना दिया जाए उससे आप लोगों को कोई इस विशे में क्योंकि ये विशे रैस कॉंसेंट जो है जाकितिगर जंगन्ना को लेकर कि इस विशे में अगर आप लोगों को कोई भी प्रश्न अगर पूछना है तो आप लोग जोहर पूछ करीबों आखिर ये लोग हैं कौन कहां से आते हैं कौन है आधन्य लालू जी शराद जी मुलायम शिंग जी के मांग पर आप लोगों को भी पता है कि आर्थिक सेक्षिनिक और जातिय जंगन्ना अकराने की जो मांग पार्लेमेंट में लोगों न किया था वो हुई लेकि पब्लिसाइज ने हैं हम लोगों की मांग ये कि भई जातिय जंगन्ना हो और इसको पब्लिक डोमेन में भी डाला है और हम लोग इसी दोरान में क्योंकि एक हवता से जाधा हो चुका है और मान्य मुख मंत्री जी लगतार जो है समय मांग रहे हैं परधान मंत्री जी से समय मिलनी रहा है तो आज हमने भी परधान मंत्री जी को एक चि चिंफितन है आप लोगों को मोबाइल में पहुखवा देंगे हैं आप लोगों को सारी चीजें हैं स्यक्ते हैं देख सकते हैं लेकिन हमको है यह उमीद मेरा अशा है कि कहीं न जाहीं से हम लोगों की जो यह लड़ाई जो है जो मांगों जो देश हित में है राज हित में है जन हित में है इस पे कि कि दोनों जगें एंडिया की सरकार है डबल इंडियन की सरकार है चाहे केंद्र में हो राज में हो करना इन ही लोगों को है इसलिए हम बिना भेद भाव के आदर्ले मुक्ष मंत्री जी से जाकर के उनके कक्ष में बिहार विधान सभा के सभी निता विरोधी दल जित्रे लोग है सब लोगों के साथ जाकर कि मिले कि भीया आप समय लीजिए आपके लित्रित में हम लोग चलेंगे तो कहीं ना कहीं से अगर एक हफ्ते से समय नहीं मिल रहा है तो कहीं ना कहीं से यह मुक्ष मंत्री जी का अपमान है क्योंकि प्रधानमाची जी का हम ट्विट हंडल देखते हैं तो लगतार औरों से मिलने का समय है लेकि जतने महत्पून इश्यू पर अगर उनको नितीश कुमार जी को पूरे बिहार विधान सभा के जितने दल है उनके लेताओं का एक डेलिगेशन मिलना चाहता है अगर नहीं मिल पा रहे हैं तो कहीं ना कहीं से जो है यह जादा हम नहीं पता सकते लेकिन अब तक तो समय मिल जाना चाहिए तो इसमें हम चित्थी लिख करके उनसे फिर से हमने अप्ली की है गोहार की है कि भाई यह जो समय जो है यह हम लोगों को मिलना चाहिए और आप लोग सब लोग जान रहे हैं कि आदरने लालुजी लगतार कई बार एक बार नहीं कई बार सरकों पर भी उतर करके जातिकर ज क्रेंस करके इस बिंदु पर जो है हम लोग चट्चा करें सुचित नहीं किया गा अब है अगला तो वह तो बाद में अगर तो हम तो भाई जाहिर सी बात है अगर बिहार विधान सभा से कोई चीज सर्व समती सर्व दलिय पास हुआ है तो जाहिर सी बात है हम तो बैठेंगे बैठेंगे सब लोगों को बैठ रहे चाहिए अगर ने देखें किसान आंदोलन को लेकर के किसानों की मांग को लेकर के कुछ लोगों ने जो है अपने मांग को मजबूती के साथ रखने की खूशिश की और किसानों का तो एक मांग तो बड़ा जाइज है भाई कि MSP तो हो नहीं चाहिए और अब तक जो है उस पर कोई कारवाईया सुनवाई नहीं होती है तो लोगों का सब्र तो तूटे गा ना भाई लोग जो जन प्रतिनिधी जो लोग चुन करके आते हैं जिनको जनता भेजती है उनसे तो जनता सवाल करेगी ना जब उन जन प्रतिनिधी का मान सम्मान उनकी बात नहीं सुनी जाएगी तो इस तरह की चीज़े होती है को पहली बार नहीं पहले पूर में भी हुई है लेकिन यह सरकार की जिवेवारी बनती है कि इस चीज़ को सौट ओप कैसे किया आप कम से कम किसानों से बात तो कीजिए उनको भरोसा तो दिलाए को बाहर के किसान फुनीन आपी के देश के किसान है आन्न दाता है पुनी के बदला थन लोग जो है पेड़ भड़ते हैं अगर जो पेड़ आप जिस जो व्यक्ति जो लोग आपका पेड़ भड़ते हैं आप उसका नहीं सुन रहे हैं तो आप तो किसी का नहीं सुनिये इस लोग ढ़ाने की बात करते हैं तो भाइ सर्व समथी से पीज़ेपी के लोगों कि पास किया इस शदन में एक बार ने दो बार पास किया न भाई वाजपा के लोगोंने सर्व समथी से ना पास हुआ तो कौन सी बात सही है? वो तो बीजेपी के लोग ही बताएं. अब अब इस पे हमको जादा जानकारी दी है. अब इसी विशे में आप सोचे दर प्रेस कॉन्फरेंस रखे रहे हैं. प्रधान मंत्री जी बंगाल के मुक्ष मंत्री से मिल रहे हैं. पंजाब के मुक्ष मंत्री से मिल रहे हैं. और लोग सभा के चुनाओं में विहार ने सबसे ज़ाधा 40 में 49 सीटे जो हैं वो NDA को देने का काम किया. यानि लगभग सारी सीटे जिस राज ने NDA सरकार को देने का काम किया. उस राज के मुक्ष मंत्री निकादर के नितीश कुमार जी को समय क्यों नहीं दे रहे हैं नितीजी समझें. लेकिन हम सब लोग चाहते थे कि हम लोग सब लोग जाए आप तो विलम हो रहा है. अभी कुछ दिन पहले जो है पार्लेमेंट में भी एक सवाल पूछा गया जहां केंद्र सरकार ने जवाब दिया है जातिकर्द जन्गर्ना को लेकर के. ये श्री विशंबर प्रशाद दिशाद जी ने जो MP है UP से आते हैं उन्होंने सवाल पूछा पार्लेमेंट में इसमें साथ तौर पे केंद्र सरकार ने जवाब दिया है. The Government of India decided not to enumerate caste-wise population with other than SCs and STs in census as a matter of policy after independence. यानि साफ तौर के जो है केंद्र सरकार जो है मना करती है पार्लेमेंट में सदन में कि आफ्टर इंडिपेंडेंडेंट जो है policy के चक्तर में हम जो है caste-sensus जो है वो नहीं कर सकते हैं अगर आप देखेंगे तो लोग सवाब में एक और सवाल पूछा गया जितने पिछडे हैं दलित हैं उनके बैकलॉग के सवाल यह लगभग जो है 50% उनका बैकलॉग जो है वो खाली जातीकत जंगर्ना जब हम कराने की मांग करते हैं तो ऐसा नहीं है कि हम जाज़पात की राजिती करते हैं आप समझे कि यह पिछड़े पन का जो बिमारी है जो गरीबी की जो बिमारी है पिछड़े पन की जो बिमारी है जो अंतिम पैदान पे जो सुसाइटी समाज हमारा खड़ा है यह उसकी उन्नती और उत्थान के लिए आपको सहीं में आपको जानना पड़ेगा किसी भी बिमारी का इलाज करने के लिए आपको बिमारी का पता करना पड़ेगा तो यह जो कास सेंसेज है जब तक यह नहीं पता चलेगा कि किसकी कितनी संख्या है कौन जो है भीत मांगना